Post office की S C S S यानी सीनियर सिटीजन saving scheme में अब आपको मिलेगा डबल फायदा। आदेश जारी हो चुके हैं और ये आदेश एक अप्रैल से प्रभावी भी हो गए हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. भारत सरकार ने एक ऑर्डर जारी करके सीनियर सिटीजन saving scheme के अंदर पहले जो लिमिट पंद्रह लाख की थी अब उसको तीस लाख कर दिया है। यदि आपका पहले से भी कोई खाता है और उसके अंदर आपने पाँच लाख, दस लाख या पंद्रह लाख जमा करवा रखे हैं तो आप बाकी का अमाउंट अब नया खाता खुलवा के कर सकते हैं। थोड़ी सी जानकारी आपको हम सीनियर सिटीजन saving scheme के बारे में दे देते हैं। सीनियर सिटीजन saving scheme को एक हज़ार रुपये मिनिमम अमाउंट से खोला जा सकता है। मैक्सिमम यहाँ पर आप सिंगल अकाउंट को तीस लाख से खोल सकते हैं। यहाँ पर एक बार पैसा जमा करवाने के बाद में एक खाता खुल जाता है, नया उसके अंदर और पैसा जमा नहीं होगा। अभी अप्रैल दो हज़ार तेईस में ब्याज दरें आई हैं तो उसमें आठ पॉइंट दो परसेंट का ब्याज आपको मिलेगा और ये ब्याज आपको क्वार्टरली दे दिया जाता है। इस खाते को आप किसी भी post office के अंदर खुलवा सकते हैं। S C S S से आर डी करवाकर आप ज़्यादा रिटर्न भी यहाँ पर ले सकते हैं। हस्बैंड और वाइफ मिलकर दोनों साठ लाख का खाता यहाँ पर खुलवा सकते हैं। एक लाख यदि पैसा आप इस खाते में जमा करवाते हैं तो दो हज़ार पचास रुपये प्रत्येक तीन महीने में आपको दे दिए जाते हैं। साथ ही इस खाते को प्री मैच्योर कभी भी क्लोज करवाया जा सकता है। इस खाते को खुलवाने के लिए मिनिमम आयु साठ साल होनी चाहिए। कुछ एक दशा के अंदर पचपन साल का व्यक्ति भी इस खाते को खुलवा सकता है। तो इसके लिए आप हमारा S C S S का कंप्लीट डिटेल वाला वीडियो जरूर देखें। Thanks for watching. नमस्कार।